हलो स्टूडिन्स नाम नेक्स कोशिन करेंगे कोशन नमब सेट्स अब विलेज हेविंग अपॉपुलेशन ओफ फोर आउजेंड रिक्वायर्स वन फिफ्टी लीटर्स ओफ वाटर पर हैड पर डे एक विलेज की जो पॉपुलेशन ओफ फोर थाउजेंड वहां पे हर रोज पर दे और हेड एक परसन को कितना पानी चाहिए 150 लीटर्स ऑफ oyटर पर एक दिन में एक परसन को पानी चाहिए 150 लीटर्स It has a tank measuring 20 into 15 into 6 एक tank है जिसका measurements given है, dimensions given है For how many days will the water of this tank last? इस tank में जो पानी है वो कितने दिन तक चलेगा यह हमें find करना है So सबसे पहले हमें given क्या है? Length 20 meter, width 15 meter, height 6 meter सबसे पहले हम find करेंगे volume of the tank कौन सी शेप में है? क्योंकि length, width और height 3 हो given है Volume का formula apply क्या? 20 into 15 into 6 meter cube 15, 2's are 30, 6, 3's are 18 So 1800 meter cube इस tank में पानी है और हमें जो दियाब है Given की one person को per day कितना पानी चाहिए? वो है liters में सबसे पहले हम उसे meter cube में change करेंगे So water requires for one person या हम एक सकते है one person requires water One person requires water is equals to 150 liter per day एक दिन में चाहिए 150 liter 1 meter cube is equals to 1000 liter या 1 liter is equals to 1 upon 1000 meter cube So 150 liter is 150 upon 1000 meter cube 0 से 0 कट गया तो यहां पे क्या आया? 0.15 meter cube meter cube में change कर दिया यह तो है कि one person को per day कितना पानी चाहिए? हमारे पास कितनी population है? 4000 4000 persons requires water per day 4000 persons को कितना पानी चाहिए? 15 upon 100 multiply by 4000 15 fours are 60 So 600 meter cube 600 meter cube इस गाओ के लोगों को पानी चाहिए दे लिए और tank में पानी कितना आता है? 1800 meter cube So volume of tank is equals to number of days into water required per day Volume of tank is 1800 Number of days हमें find करने कि कितने दिन पानी चाहिए? Per day पानी चाहिए 600 meter cube So 1800 divided by 600 is equals to number of days 6 threes are 80 Therefore water of tank will last for 3 days Will last for 3 days कि जो इस tank में पानी है वो जो गाओ के लोगों कितने दिनों के लिए यूज कर सकते हैं 3 days तक मों पानी चलेगा दुबारा से बता रहे हूं एक village की population है 4000 और उस village में हर परसन को हर रोज 150 लीटर पानी चाहिए तो हमने पहले find कि कि कितने 4000 परसन है तो उनको हर रोज कितना पानी चाहिए 600 meter cube मतलब एक गाओ में जो है जितनी भी population है 4000 उनको एक दिन में 600 meter cube पानी चाहिए अब हमें काया कि उनके पास एक tank है जिसकी measurements given है हमने volume of tank find किया 1800 meter cube जो tank है उसमें 1800 meter cube पानी आ सकता है तो ये tank का पानी कितने दिन चलेगा अगर एक दिन में 600 meter cube चाहिए पानी तो 1800 meter cube कितने दिन चलेगा 3 days clear